Dear students, welcome to our channel. Today we will study worksheet number 40 samajik vigyan कक्षा 8। टॉपिक है उद्योग, अध्याय 5 से लिया गया है। तो इसमें देखिए उद्योगों की अव्यवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक। तो उद्योगों को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं? सरकारी प्रोत्साहन, बाजार, परिवहन के साधन, पूंजी, श्रमिकों की उपलब्धता, जल स्रोतों की उपलब्धता, उपयुक्त भूमि, कच्चे माल की उपलब्धता। ये कुछ स्रोत हैं जो उद्योगों की अव्यवस्थिति को प्रभावित करते हैं। उद्योग उन्हीं स्थानों पर केंद्रित होते हैं जहां कच्चे माल की उपलब्धता होती है। सबसे पहला पॉइंट होता है ये कच्चा माल। यदि किसी उद्योग को कच्चा माल नहीं मिलेगा तो उद्योग प्रारंभ नहीं किया जा सकता। फिर देखा जाता है उपयुक्त भूमि, क्या उसको स्थापित करने के लिए भूमि उपयुक्त है या उपलब्ध भूमि उपलब्ध है। फिर जलापूर्ति देखी जाती है, श्रम शक्ति देखी जाती है, पूंजी देखी जाती है, परिवहन और बाजार। ये अगर आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं तो उद्योग स्थापित किया जा सकता है और आसानी से चलाया जा सकता है। कभी-कभी सरकार कम दाम पर विद्युत उपलब्धता, विद्युत उपलब्धता, कम लागत पर परिवहन सुविधा और अन्य अवसंरचना जैसे प्रोत्साहन प्रदान करती है ताकि पिछड़े क्षेत्रों में भी उद्योग स्थापित किए जा सकें। इस औद्योगिकरण से रोजगार में वृद्धि के साथ-साथ नगरों और शहरों का विकास एवं वृद्धि होती है। औद्योगिक तंत्र, औद्योगिक तंत्र के भाग। औद्योगिक तंत्र के तीन भाग होते हैं, निवेश, प्रक्रम और निर्गत। औद्योगिक तंत्र में निवेश, प्रक्रम और निर्गत शामिल है। निवेश में कच्चे माल, श्रम और भूमि की लागत, जल की उपलब्धता, परिवहन, विद्युत और अन्य अवसंरचना शामिल है। प्रक्रम में कई तरह के क्रियाकलाप शामिल है, जैसे कच्चे माल को परिष्कृत माल में परि-, परिवर्तित करना। निर्गत में अंतिम उत्पाद और इससे अर्जित आय शामिल है। सूती वस्त्र उद्योग के संदर्भ में कपास, मानव श्रम, कारखाना और परिवहन लागत निवेश हो सकते हैं, जबकि प्रक्रम में ओटाई, कटाई, बुनाई, रंगाई, छपाई शामिल है और अंत में निर्गत प्रक्रम का उत्पाद है कमीज जिसे आप पहनते हैं। कुछ क्वेश्चन हैं, इनको देखिए। क्वेश्चन नंबर 1 है, उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो कारक बताइए कौन-कौन से हैं, ये हमने देखे थे। ये कारक कच्चे माल से लेकर के सरकारी प्रोत्साहन तक, तो ये सारे क-, इसके कारक हैं।
औद्योगिक तंत्र से आप क्या समझते हैं? औद्योगिक तंत्र क्या होता है? जिसमें औद्योगिक तंत्र जिसके अंदर निवेश, प्रक्रम और निर्गत शामिल हैं, तो इसे औद्योगिक औद्योगिक तंत्र कहा जाता है। तो औद्योगिक तंत्र में निवेश आता है, निवेश में कच्चे माल, श्रम, भूमि, इस तरह की चीज़ें आती हैं। प्रक्रम जिसमें कच्चे माल को कुछ क्रियाकलाप शामिल है, जैसे जैसे कच्चे माल को परिष्कृत करके शुद्ध माल में या शुद्ध माल में या परिष्कृत माल में परिवर्तित कर देना। निर्गत में अंतिम उत्पाद आता है या इससे अर्जित आय आती है। तो ये कुछ मुख्य पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं। इसके अंदर आप आंसर लिखना चाहें तो इसमें ये भी लिख सकते हैं, यहाँ तक ये लाइन है आप इसमें लिख सकते हैं। आपके द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली किन्हीं पाँच वस्तुओं पाँच वस्तुओं में निवेश की सूची बनाइए। कोई भी पाँच वस्तुएँ आप लिख सकते हैं, जैसे जैसे कपड़े होते हैं, कपड़े और जूते और कुछ भी आप लिख सकते हैं, जैसे चप्पल चप्पल लिख सकते हैं, जुराबे लिख सकते हैं, टोपी लिख सकते हैं। ये सारी जितनी चीज़ें हैं इनमें निवेश किया जा सकता है।